ओम श्री अनन्त कोटी ब्रह्मांड नायक राजा धिराज योगी राज पार ब्रह्म श्री सचिदानंद समर्शत गुरू साइनात महराज कीज़े सभी प्रिय साइ भक्तों को मेरा सादर प्रणाम ओम साइडाम आईए भक्तों आज श्री साइ सचरित्र का अध्याए पाँच जिसमें चान पाटिल की बरात के साथ श्री साइ बाबा का पुने आगमन अभिनंधन तथा श्री साइ शब्द से संबोधन अन्य संतों से भेट वेश भूशावे नित्य कारिक्रम पादुकाओं की कथा मुहिद्दीन के साथ कुष्टी मुहिद्दीन का जीवन परिवर्तन जल का तेल में रुपांतरन मिथ्या गुरू जोहर अली जैसा गत अध्याई में कहा गया है मैं अब श्री साही वाबा के श्रीडी से अंतर ध्यान होने का पश्चाथ होने के पश्चाथ उनका श्रीडी में पुने किस प्रकार आगमन हुआ इसका वंडन करोंगा चांद पाटिल की बरात के साथ पुने आगमन जिला औरंगाबाद निजाम स्टेट के धूप गाउं में चांद पाटिल नामक एक धनवान मुस्लिम रहते थे जब वे औरंगाबाद को जा रहे थे तो मार्ग में उनकी घोडी खो गई दो मास तक उन्होंने उसकी खोज में घोर परिश्ट्रम किया परंद उसका कहीं पता ना चल सका अंत में वे निराश होकर उसकी जीन को पीठ पर लटकाए औरंगाबाद को लौट रहे थे तब लगबग 14 मिल चलने के पश्चात उन्होंने एक आमर वरक्ष के नीचे एक फगीर को चिलम तयार करते देखा जिसके सिर पर एक टोपी तन पर कफनी और पास में एक सटका था फकीर के बुलाने पर चांद पाटिल उनके पास पहुँचे जीन देखते ही फकीर ने पूछा ये जीन कैसी चांद पाटिल ने निराशा के सुर में कहा क्या कहूं मेरी एक घोड़ी थी वहखो गई है और यहे उसी की जीन है फकीर बोले थोड़ा नाले की और भी तो ढूड़ो चांद पाटिल नाले के समीब गए तो अपनी घोड़ी को वहाँ चरते देखकर उन्हें महान आश्चर्रे हुआ उन्हें सोचा कि फकीर कोई समानने वेक्ती नहीं वरन कोई उच्च कोटी का मानव दिखलाई पड़ता है घोड़ी को साथ लेकर जब वे फकीर के पास लोटकर आये तब तक चिलम भरकर तयार हो चुकी थी केवल दो वस्तों की और अवशकता रह गई थी एक तो चिलम सुलगाने के लिए अगनी और दूसरा साफी को गिला करने के लिए जल फकीर ने अपना चिम्टा भूमी में गुसेड कर उपर खीचा तो उसके साथ की एक प्रजवलित अंगारा बाहर निकला और वह अंगारा चिलम पर रखा गया फिर फकीर ने सटके से जोहीं बलपूरवक जमीन पर प्रहार किया तोहीं वहां से पानी निकलने लगा और उसने साफी को भीगो कर चिलम को लपेट लिया इस परकार सब प्रबंद कर फकीर ने चिलम पी और अततपश्चात चानपाटिल को भी दी यह सब चमतकार देखकर चानपाटिल को बड़ा विस्मे हुआ चानपाटिल ने फकीर से अपने घर चलने का अग्रहे किया दूसरे दिन चानपाटिल के साथ फकीर उनके घर चला गया और वहां कुछ समय तक रहा पाटिल धूपगाओं का अधिकारी था उसके घर पर अपने साले के लड़के का विवा होने वाला था और बारात श्रिड प्राप्त हो गया और बारात कुशलता पुरवग धूप गाउं को लौट आई परंतु वहश फकीर शिरडी में ही रुक गया और जीवन परेंत वहीं रहा फकीर को साइनाम कैसे प्राप्त हुआ जब बारात शिरडी में पहुंची तो खंडोबा के मंदिर के समीप महलसा पत तरुन फकीर को उतरते देख महलसा पती ने आओ साइन कहकर उनका अबिरंदन किया तथा अन्ने उपस्तित लोगों ने भी साइन शब्द से ही सम्मोंदन कर उनका आधर किया इसके पश्चात वे साइनाम से ही प्रसिद्ध हो गए अब पढ़ते हैं अन्ने संतों से संपर् श्रिडी आने पर श्री साइम भाबा मस्जिद में नवास करने लगे बाबा के श्रिडी में आने के पूर्व देविदास नाम के एक संत अनेक फर्षों से वहां रहते थे बाबा को वे बहुत प्रिये थे वे उनके साथ कभी हनुमान मन्दिर और कभी चावडी में रहते कुछ समय के पस्चात जानकिदास नाम के एक संत का भी श्रीडी में आग्मन हुआ अब बाबा जानकिदास से वारतलाब करने में अपना बहुत सा समय वेतीत करने लगे जानकिदास भी कभी कभी बाबा के स्थान पर चले जाया करते थे और पुरताम्बे के श्री गंगागिर नामक एक पारिवारिक वैश्य संत भी बहुदा बाबा के पास आया जाया करते थे जब प्रतम बार उन्होंने श्री साही बाबा को बगीचा सीचने के लिए पानी ढोते देखा तो उन्हें बड़ा चमबा हुआ वे स्पष्ट शब्दों में कहने लगे की श्रीडी परम भाग्यशालिनी है जहां एक अमुल्य हीरा है जिने तुम इस प्रकार परिश्टरम करते देख रहे हो वे कोई समानने पुरिश नहीं है अपितुवे भूमी बहुत भाग्यशालिनी तथा महान पुन्य भूमी है इस इसी कारण इसे यहरत्न प्राप्त हुआ है इसी प्रकार श्री अकलकोट महराज के एक परसिद्ध शिश्य संत आनंदनात येवला मठ जो कुछ श्रीडी निवासियों के साथ श्रीडी पधारे उन्होंने भी स्पष्ट कहा कि यद्दपी भायदिष्टी से ये साधारन व पॉट गए ये है उस समय की बात है जब श्रीडी बहुत ही साधारन सा गाउं था और साइमाबा छोटी उम्र के थे बाबा का रहन सेन वे नित्यकारे करम तरुन अवस्ता में श्रीड बाबा ने अपने केश कभी भी नहीं कटवाए और वे सदेव एक पहलवान के तरह रहते थे जब वे रहता को जाते जो की श्रीडी से तीन मिल दूर है तो वहां से वे गेंदा जाई और जुही के पोदे मोल ले आया करते थे वे उन्हें सवच्छ करके उत्तम भूमी देखकर लगा देते और स्वयम सीचते थे वामन तात्या नाम के एक भक्ते इने नित्यवरती दो मिट्टी के घड़े दिया करते थे इन घड़ों द्वारा बाबा स्वयम ही पोदों में पानी डाला करते थे वे स्वयम कुए से प पूट जाय करते थे क्योंकि वे बिना तपायें और कच्ची मिट्टी के बने रहते थे दूसरे दिन तात्या उन्हें फिर दो नए घड़े दे दिया करते थे यह क्रम तीन वर्षों तक चला और शेरी साई बाबा के कठोर परिश्रम तथा प्रयत्न से वहां फूलों की ए शिरी अकल कोट महाराज के एक भक्त जिनका नाम भाई कृशन जी अलीबाक कर था उनके चित्र का नित्ते प्रती पूजन किया करते थे एक समय उनने अकल कोट शोलापुर जिला जाकर महाराज की पादुकाओं का दर्शन एवं पूजन करने का निश्चे किया परंतु प्रस्थान करने के पूर्व अकल कोट महाराज ने स्वपन में दर्शन देकर उनसे कहा कि आजकल शिरीडी ही मेरा विश्राम स्थल है और तुम वहीं जाकर मेरा पूजन करो इसलिए भाई ने अपने कारेक्रम में परिवर्तन कर शिरीडी आकर शिरी साही बाबा की पूजा की वे आनंद पूर्वग शिरीडी में छे मास रहे और इस स्वपन की स्मृती सुरूप उनने पादुकाओं बनवाई शक्स संख्या 1834 में श्रामण में शुब दिन देकर नीम व्रक्ष के नीचे वे पादुकाई स्थापित कर दी दाला कैलकर्त था उपासनी महराज नहीं अथा विदी स्थापना उत्सब संपन किया एक दिक्षित ब्राह्मन पूजन के लिए नियुक्त कर दिया गया और प्रबंध का कारे एक भक्त सगुण मेरुनायक को सोपा गया आए कथा का पुण मिवरन ठाणे के सेवा निवरत मामलतदार श्री भीवी देव जो श्री साही भाबा के एक परम भक्त थे उनने सगुण मेरुनायक और गोविंद कमला कर दिक्षित से इस विशे में पूछताच की पादुकाओं का पूर्ण विवरन शिरी साही निला भाग 11 संख्या 1 प्रश्ट 25 में प्रकाशित हुआ है जो निम लिखिलत है शक संग्या शक 1834 सन 1912 में बंबई के एक भक्त डाक्टर रामाराव कोठारे बाबा के दर्शनात श्रिडियाए उनका कमपाउडर और उनके एक मित्र भाई कृष्ण जी अली बागकर भी उनके साथ में थे कमपाउडर और भाई की सगुण मेरु नायक तथा जी के दिख्षित से घनिष्ट दोस्ती हो गई अन्य विश्व पर चर्चा करते समय इन लोगों को विचार आया कि श्री साही भाबा के श्रिडी में प्रथम आगमन तथा पवित्र नीम रक्ष के नीचे निवास करने को एतिहासिक स्मृति के उपलक्ष में क्यों ना पादुकाएं स्थापित की जाएं जब पादुकाओं के निर्मान पर वे चावे मर्श होने लगा तब भाई के मित्र कमपाउडर ने कहा कि यदि ये बात मेरे स्वामी कोठारे को विधित हो जाए तो वे इस कारे के निमित अती सुन्दर पादुकाएं बनवा देंगे यह परस्ताव सब को मानने हुआ और डाक्टर कोठारे को इसकी सूचना दी गई उन्होंने शिरिडी आकर पादुकाओं की रूप रेखा बनाई तथा इस विशे में उपासनी महाराज से भी खंडोबा के मंदिर में भेट की उपासनी महाराज ने उसमें बहुत से सुधार किये और कमल फूलादी खीच दिये तथा नीचे लिखा शलोग भी रचा जो नीम व्रक्ष के महतम में वे बाबा की योग शक्ती का धोतक था जो इस परकार है अर्थात मैं भगवान साइनात को नमन करता हूँ जिनका सानिद्य पाकर नीम व्रक्ष कटू तथा अप्रिये होते वे भी अमरित वर्षा करता था इस व्रक्ष का रस अमरित कहलाता है इन में इसमें अनेक व्यादियों से मुक्ती देने के गुण होने के कारण इसे कल्परुक्ष से भी स्ट्रिष्ट कहा गया है उबास्मी महराज का विचार सर्व मानने हुआ और कारे रूप में भी परिनत हुआ पादुकाएं बंबई में तयार कराई गई और कमबाउडर के हाथों शिर्डी भेज़ दी गई बाबा की आग्या नुसार इसकी सापना श्रावन की पूर्णिमा के दिन की गई इस दिन प्राते काल ग्यारा बजे जी के दिक्षिद उन्हें अपने मस्तक पर धारन कर खंडोबा मंदिर से समारों और धूमधाम के साथ द्वार का माई में ले आए बाबा ने पादुकाएं स्पर्ष कर कहा कि ये भगवान के श्रीचर्ण है इनकी नीम ब्रक्ष के नीचे सापना कर दो इसके एक दिन पूर भी बंबई के पार्सी भक्त पास्ता शेट ने 25 रुपेओं का मनी ओर भेजा बाबा ने ये रुपे पादुकाओं की स्थापना के निमित दे दिये स्थापना में कुल 100 रुपे व्याय हुए जिन में 75 रुपे चंदे द्वारा एकत्रित हुए प्रथम पांच वर्षों तक डाक्टर कोठारे दीपक के निमित 2 रुपे मासिक भेजते रहे उन्हें पादुकाओं के चारों और लगाने के लिए लोहे की छड़े भी भेजी स्टेशन से छड़े ढोने और छप पर बनाने का खट 7 रुपे 8 हाने सगुण मेरुनायक ने दिया आज कल जरबाडी नाना पुजारी पूजन करते हैं और सगुण मेरुनायक नेवेद्य अरपन करते तता संद्या को दीपक जलाते हैं भाई कृशन जी पहले अकल कोट महराज के शिष्षे थे अकल कोट जाते वे वे शक 1834 में पादुका स्थापन के शुब अवसर पर शीड़ी आए और दर्शन करने के पश्चात जब उनने बाबा से अकल कोट प्रस्तान करने के आग्या मांगी तब बाबा कहने लगे अरे अकल कोट में क्या है तुम यहां व्यर्थ क्यों जाते हो वहां के महराज तो यहीं मैं स्वयम हूँ ये सुनकर भाई ने अक्कल कोट जाने का विचार त्याग दिया पादुकाई स्तापित होने के पस्चात वे बहुदा श्रीडी आया करते थे श्री बीवी देव ने अंत में ऐसा लिखा कि इन सब बातों का विवरण हिमाडपन को विदित नहीं था अन्य था वे श्री साई सचरित्र में लिखना कभी नहीं भूलते अब पढ़ते हैं मुहिद्दीन तंबोली के साथ कुष्टी और जीवन परिवर्तन श्रीडी में एक पहलवान था जिसका नाम मुहिद्दीन तंबोली था बाबा का उससे किसी विशे पर मत भेद हो गया फल सरूप दोनों में कुष्टी होई और बाबा हार गए इसके पश्चाद बाबा ने अपनी पोशाक और रहन सैन में परिवर्तन कर दिया वे कफनी पहनते लंगोड बांते और एक कपड़े के टुकड़े से सिर ढखते थे वे आसन तता शेन के लिए एक टाट का टुकड़ा काम मिलाते थे इस परकार फटे पुराने चीथड़े पहन कर वे बहुत संतुष्ट पतीत होते थे वे सदेव यही का करते थे कि गरीबी अवल बात्शाई अमीरी से लाख सवाई गरीबों का अल्ला भाई गंगागीर को भी कुष्टी से बड़ा नुराग था एक समय जब वे कुष्टी लड़ रहा था तब इसी प्रकार उसको भी त्याग की भावना जागरत हो गई इसी उप्युक्त अवसर पर उसे देववाने सुनाई दी भगवन के साथ खेल में अपना शरीर लगा देना चाहिए इस कारण वे संसार छोड आत्मनुभूती के और जुक गया पूर्टामबे के समीब एक मट स्तापित कर वे अपने शिश्यों सहित वहां रहने लगा श्री साइबाबा लोगों से ना मिलते और ना ही वरतलाब करते थे जब कोई उनसे कुछ प्रशन करता तो वे केवल उतना ही उत्तर देते थे दिन के समय वे नीम वरक्ष के नीचे विराजमान रहते थे कभी कभी वे गाउं की मेड पर नाले के किनारे एक बबूल वरक्ष के चाहे में भी वेटे रहते थे और संध्या को अपनी इच्छा नुसार कहीं भी वायू सेवन को निकल जाये करते थे नीम गाउं में वे बहुदा बाला साहिब डेंगले के घर जाये करते थे बाबा शिरी बाला साहिब को बहुत प्यार करते थे उनके छोटे भाई जिसका नाम नाना साहिब था के दित्वे द्वित्य विभाव करने पर भी उनको कोई संतान ना थी बाला साहिब ने नाना साहब को श्री साई मावा के दर्शनात श्रीडी भेजा कुछ समय पश्चाद उनकी श्री करपा से नाना साहिब किया एक पुत्र रतन हुआ इसी समय से बावा के दर्शनात लोगों का अधिक संख्या में आना प्रारंब हो गया तथा उनकी कीर्टी भी दूर दूर तक फैलने लगी एहमद नगर में भी उनकी अधिक प्रसिद्धी हो गई तब ही से नाना साथ चांदोर कर केशव, चिदंबर तथा अन्ने कई भक्तों का शिररी में आगमन होने लगा बावा दिन भर अपने भक्तों से घिरे रहते और रात्री में जीन नशीरन मस्जित में शयन करते थे इस समय बावा के पास कुल सामगरी, चिलम, तंबाकू, एक टमरेल, एक लंबी कफनी, सिर के चारो लपेटने का कपड़ा और एक सटका था जिसे वे सदा अपने पास रखते थे सिर पर सफेद कपड़े का एक टुकड़ा वे सदा इस प्रकार बानते थे कि उसका एक छोर बाएं कान पर से पीट पर गिरता हुआ ऐसा परतित होता था मानो बालों का जुड़ा हो, हफतों तक वे इने स्वच नहीं करते थे पैर में कोई जूता या चपल भी नहीं पैनते थे केवल एक टाट का टुकड़ा ही अधिकांश दिन में उनके आसन का काम देता था वे एक कोपीन धारन करते और सरदी से बचने के लिए दक्षिन मुख हो धूनी से तपते थे वे धुनी में लकड़ी के टुकड़े डाला करते थे तता अपना अहम इच्छाओं और समस्त विश्या आसकतियों की उसमें आहुती दिया करते थे वे अल्ला मालिक का सदा उच्चारन किया करते थे जिस मस्जिद में वे पधारे थे उसमें केवल दो कमरों के बराबर की लंबी जगा थी और यहीं सब भक्तन सब भक्त उनके दर्शन करते थे उन नीस सो बारा के पश्चाद कुछ परिवर्तन हुआ पुरानी मस्जिद का जीरुड़त द्वार हो गया और उसमें एक फर्श भी बनवाया गया मस्जिद में निवास करने के पूर्व बाबा दीर्गकाल तक तक्या में रहे वे पैरों में घुमरु बांद कर पेमिभल होकर सुन्दर नित्यवे गायन भी करते थे अब पढ़ते हैं जल का तेल में परिवर्तन बाबा को प्रकाश से बड़ा अनुराग था वे संध्या समें दुकानदारों से भिक्षा में तेल मांग लेते थे तथा दीपमालाओं से मस्जिद को सजा कर रात्री भर दीपक जलाया करते थे यह क्रम कुछ दिनों तक ठीक इसी प्रकार चलता रहा अब बनिये तंग आ गए और उन्होंने संगठित होकर निश्चे किया कि आज कोई उन्हें तेल की बिक्षा ना दे नित्य नियमा उसार जब बाबा तेल मांगने पहुँचे तो परतेक स्थान पर उनका नकरात्म कुत्तर से स्वाकत हुआ किसी से कुछ कुछ कहे बिना बाबा मस्जिद को लौट आए और सूखी बत्तियां दियों में डाल दी बनिये तो बड़े उस्चुख होकर उन पर दिश्टी जमाए हुए थे बाबा ने टमरेल उठाया जिसमें बिलकुल थोड़ा सा तेल था उन्होंने उसमें पानी मिलाया और वह तेल मिश्चिद जल वे पी गए उन्होंने उसे पुने टीन पात में उगल दिया और वही तो लिया वही तेलिया पानी दियों में डाल कर उन्हें जला दिया उत्सुक बनी उन्हें जब दीपकों को पूर्वरत रात्री भर जलते देखा तब उन्हें अपने किये पर बड़ा दुख हुआ और उन्हें बावा से क्षमा याचना की बावा ने उन्हें शमा कर भविश्य में सत्य वेवार रखने के लिए सावधान किया आए अब पढ़तें मिथ्या गुरू जोहर अली उपर्यूक्त वरनित कुष्चित के कुष्टी के पांच वर्ष पस्चात जोहर अली नाम के एक फकीर अपने शिश्यों के साथ रहता आए वे वीरभद्र मंदिर के समीब एक मकान में रहने लगे फकीर विद्वान था कुरान की आयतें उसे कंठस्त थी उसका कंठ मदुर था गाउं के बहुत से धार्मिक और शद्धालो जन उसके पास आने लगे और उसका यथा योग्या आदर होने लगा लोगों से आर्थिक साहता प्राप्तकर उसने वीरभद्र मंदिर के पास एक एदगा बनाने का निश्चे किया इस विशे को लेकर कुछ जगड़ा हो गया जिसके फलसरुब, जहुर अली, रहता चोड़, श्रिडी आया और बाबा के साथ मस्जिद में इवास करने लगा गुरू और शिष्चे दोनों पुने रहता में आकर रहने लगे, गुरू शिष्चे की योगता से अनभिग्य था, परंतु शिष्चे गुरू के दोशों से पूर्णता परिचित था, इतने पर भी बाबा ने कभी उसका अनादर नहीं किया, और पूर्ण लगन से अपना प्रकार से सेवा की, वे दोनों कभी कभी शिर्डी भी आया करते थे, परंतु मुख्य निवास रहता में ही था, शिरी बाबा के प्रेमी भक्तों को उनका दूर रहता में रहना अच्छा नहीं लगता था, इसलिए वे सब मिलकर बाबा को शिर्डी वापस लाने के लिए ग इस परकार वातालाब हो ही रहा था कि इतने में फकीर आप होँचे, इस परकार अपने शिष्य को वहां से ले जाने का कुप रहतन करते देखकर वे बहुत ही क्रोधित हुए, कुछ वादविवाद के पश्चाद स्थिती में परिवर्तन हो गया, और अंत में यहने नहीं ह हुआ कि फकीर वे शिष्य दोने शिर्डी में निवास करें, और इसलिए वे शिर्डी में आकर रहने लगें, कुछ दिनों के बाद देविदास ने गुरु की परिक्षा की और उसमें कुछ कमी पाई, चांद पाटिल की बरात के साथ जब शिर्डी में आये थे, उससे बा अक्षात मूर्थी तता अगाद ज्यानी थे, बहुत से सज्जन जैसे तात्या कोते, काशीनात वे अन्ने लोग उन्हें अपने गुरु समान मानते थे, लोग जोहर अली को उनके सम्मुक लाए, बिवाद में जोहर अली बुरी तरह पराजित हुआ, और शिर्डी छोड़ उनके शिष्य अब दूर हो चुका था, शिरी साही बाबा उसे गुरु समानी आदर करते थे, उसका स्मरन कर उसे बहुत पश्चाताब हुआ, इस प्रकार शिरी साही बाबा ने अपने प्रत्यक्ष आचर्म से आदर्श उपस्थित किया, कि अहंकार से किस प्रकार छुट पती के कतना नुसार है, अगले अध्याय में राम नम्मी कात्योहार, मस्जिद की पूर्व हालत एवं पश्चात उसके जीरुनोत द्वार इत्यादी का वर्णन होगा, शिरी सद्गुरु साइनात प्रणमस्तू शुभंभवतू, ओम साइनाम